तांबई रंग का कोमल कोपलों से भर जाता है। तांबई यानी तांबे जैसे रंग के पत्तों से भर जाता है। तांबई रंग की कोपलें धीरे धीरे हरे रंग के पत्तों में बदल जाती हैं। आप जैसे बच्चे इन कोपलों से पीपनी बनाकर मुँह से बजाते हैं। इससे पी पी की आवाज़ निकलती है। पीपल के पुराने पत्तों को कई दिन तक पानी में रखने से इसका हरा भाग गल कर अलग हो जाता है और नसों नसों का जालीदार सफ़ेद सुंदर पत्ता निकल आता है। इस जालीदार पत्ते को सुखाकर चित्र, इस पर सुंदर सुंदर चित्र बनाए जाते हैं। चित्रकार इस पर सुंदर सुंदर चित्र बनाते हैं। चित्रकार चित्र बनाने वाला। पीपल गुलर परिवार का पेड़ है। इस पर छोटे छोटे फल लगते हैं। इसे गुलड़ी कहते हैं। एक गुलड़ी में बहुत से बीज होते हैं। पक्षी इन्हें बड़े चाव से खाते हैं। इन्हें खाकर पक्षी जो बीट करते हैं, इनसे बीज ज्यों के त्यों निकल जाते हैं। इस तरह पक्षी पीपल के बीजों को दूर दूर तक बिखेर देते हैं। ये बीज छत पर दीवार की दरारों में कहीं भी गिर जाते हैं और वहीं वहीं पीपल का पेड़ उग जाता है। दूसरे पेड़ों की कोटरों में भी बीज गिर जाते हैं और वहाँ भी पौधा उग जाता है। धीरे धीरे पीपल का पेड़ बड़ा होता है और मूल पेड़ नष्ट हो जाता है। पीपल को इसकी मोटी पतली शाखाएँ लगाकर भी उगाया जा सकता है। पीपल के पेड़ को, पेड़ की देखभाल करने की आवश्यकता नहीं होती, ज़रूरत। यह अपनी देखभाल स्वयं करता है। पीपल के पेड़ की सबसे बड़ी विशेषता है कि यह 24 घंटे ऑक्सीजन छोड़ता है। ऑक्सीजन हमारे जीवन का आधार है। पीपल के पत्तों को बकरियाँ और हाथी बड़े शौक से खाते हैं, इसलिए पीपल का एक नाम गजभक्ष भी है। पीपल की छाल के रंग से साधु संन्यासी अपने कपड़े रंगते हैं। पीपल से दवाइयाँ भी बनती हैं। इन दवाइयों से अनेक रोग ठीक हो जाते हैं। पीपल की लकड़ी यज्ञ में समिधा के रूप में उपयोग में लाई जाती है। इनकी आयु लंबी होती है। भारत में हज़ारों साल की आयु के पीपल के पेड़ आज भी देखे जा सकते हैं। कहते हैं कि गौतम बुद्ध ने पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त किया था। अतः बुद्ध धर्मा अनुयायी धर्म को मानने वाले भी इसे पवित्र मानते हैं। बोध गया में जिस पीपल के पेड़ के नीचे भगवान बुद्ध बैठे थे, वह आज भी मौजूद है। इसी पीपल की एक शाखा को दो दो सौ अट्ठासी ईसा पूर्व लंका से लाया गया था। वह आज भी फल फूल रहा है, इसलिए इसकी आयु 2250 वर्ष से अधिक की हो गई है।